नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे Master Shailesh चैनल में। भाई मैं हूं शैलेश और आज इस वीडियो में दोस्तों एक कमेंट किया था मेरे एक भाई ने कि अगर आपका कोई बाजू मोड़ देता है, पलविंदर सिंह जी हैं, आप मेरे स्क्रीन पे वो कमेंट देख पा रहे होंगे भाइयों, इन्होंने लिखा है कि अगर आपका कोई बाजू मोड़ देता है उसके ऊपर आप एक वीडियो बना दीजिए, जैसे कि उसे कैसे डिफेंस करना है। इनकेस दोस्तों फाइट हो रही है, उसमें अगर किसी बंदे ने हाथ पकड़ा या आप मोड़ रखा है तो आपको उस चीज़ को कैसे डिफेंस में लाना है, अपने आप को कैसे बचा करके निकालना है वहाँ से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, मुझे खुद भी ये बहुत इंपॉर्टेंट लगा, इसीलिए मैं स्पेशली आज इसके ऊपर एक अच्छी सी वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। तो खास आपके लिए हो सकता है दोस्तों, एंड तक जरूर बने रहिएगा इस वीडियो में। बस दोस्तों चलिए शुरू करते हैं, आप ज़्यादा समय खर्च नहीं करूंगा। Road Fight में अक्सर किस तरीके से हाथ मोड़ा जाता है, सबसे पहली चीज़ हाथ आगे को बंदा डाउन करता है इस तरीके से और इसमें प्रेशर देता चला जाता है। इसमें वो एक बार लेकर के बंदा, कोई कोई बंदा ऐसा होता है जो बहुत ही एक्शन में होता है और हाथ को पकड़कर एक बार घूम जाता है। वो कैसे, जैसे ये हाथ पकड़ा और यहाँ से पकड़ कर ऐसे घूम जाता है, ये चीज। और दूसरी चीज है दोस्तों, आगे तरफ घुमाता है, जैसे ये हाथ है और इस तरफ को घुमाता है, इसे इस तरफ को, और आप बेबस हो जाते हैं। क्योंकि दोस्तों हाथ का ये मूव ऐसा है कि इसमें बहुत ज़्यादा पेन होता है, बहुत ही ज़्यादा पेन होता है। तो इससे कैसे आपको छुटकारा पाना है, इसकी मैं ट्रिक आपको बताता हूँ। सपोज करिए भाइयों कि इन्होंने मेरा हाथ इस तरीके से घुमा दिया, इस तरीके से घुमा दिया, तो सबसे पहली चीज़ दोस्तों आपको क्या करना है, खींच करके इन्हें घुटने पे मारना है किक। सबसे पहली चीज़ जो सिंपल सा ऑप्शन मैं आपको बता रहा हूँ, हाथ को आपको अपना टाइट रखना है। अगर आप हाथ लूज करोगे तो वो और मोड़ेगा और आपका हाथ टूट सकता है। दूसरी चीज़, यहाँ से अपने हाथ को पकड़िए और ये कोहनी इन्हें फेस पे मारिए, ये कोहनी इन्हें फेस पे मारिए। और then दोस्तों इस तरीके से आपको छुड़ा लेना है। सबसे इजी दोस्तों पकड़ है। अब मैं इनसे खूब टाइट पकड़वाता हूँ, फिर आपको करके दिखाता हूँ। ये सबसे पहली चीज 1, इस तरीके से। ये तो हो गया दोस्तों पहला स्टेप। हाथ मुड़ा हुआ है आगे की तरफ, तो आप उसे पकड़ करके अंदर की तरफ खींच सकते हैं किक मारने के बाद। अब दोस्तों बैक साइड को किसी ने घुमा दिया है, तब आप क्या करेंगे? अगर कोई बंदा इस तरीके से घुमाता चला जा रहा है, घुमाता चला जा रहा है, बहुत जोर लगा रहा है, तो उसमें आप दोस्तों सबसे पहली चीज क्या कर सकते हैं, आप यहाँ से राउंड हो सकते हैं। राउंड होने के बाद उसका हाथ आपके हाथ में आ जाएगा इस तरीके से, इस तरीके से। दोस्तों ये काफी तगड़ी पकड़ है और इस तरीके से आपने पकड़ लिया तो बंदा कुछ भी नहीं कर पाएगा। मैं आपको एक बार फिर से करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों एक बार गौर करिएगा इस ट्रिक के ऊपर, कौन सी वो ट्रिक है। इन्होंने हाथ पकड़ा और घुमाना चालू किया मेरा, सीधे रख घुमाओ, घुमाना चालू किया और ये घुमाते चले जा रहे हैं, तो मेरे को यहाँ से अंदर से निकल जाना है और इनके हाथ को वापस यहाँ पकड़ लेना है और हाथ पकड़ने के बाद इसको यहाँ से ट्विस्ट करना है और गर्दन और इनके नीचे तक दबोच देना है। ये थी वो ट्रिक दोस्तों। अब देखिए मैं इसी को थोड़ा फास्टली करके दिखाता हूँ। मैंने धक्का दिया, आगे तरफ मोड़ना है। ओके, पहला आगे, सेकंड वाला बैक साइड को बताता हूँ मैं। मैंने इन्हें धक्का दिया, इन्होंने हाथ पकड़ा और इस तरह से लपेटा, उसके बाद किक एंड then अपने हाथ को इस तरीके से छुड़ाना है। सो सिंपल दोस्तों। और दूसरी ट्रिक जो है उसमें आपको बैक साइड वगैरह घुमा रहे हैं तो आप एक बार यहाँ रखिए बाहरी तरफ और यहाँ से घूम जाइए और इनके हाथ को वापस ऐसे पकड़ लीजिए। हाथ को पकड़ने के बाद इसी गर्दन में पकड़ना है और उसके बाद आप समझ सकते हो दोस्तों आप इस बंदे के साथ क्या कर सकते हैं, कितनी पावर लगा के आप इसे मार सकते हैं इस ट्रिक में। दोस्तों मेरे हिसाब से ऐसा है कि ज़्यादातर आगे की तरफ हाथ मोड़े जाते हैं, तो उसमें मैं आपको एक मूव और बताना चाहता हूं दोस्तों, क्योंकि वो वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कोई भी बंदा अगर इस तरफ मोड़ता है, पीछे की तरफ मोड़ता है, तो यहाँ से वो थप्पड़ भी मार सकता है या पंच भी मार सकता है। इसमें तो वो बंदा सेफ है, जहाँ तक मेरे हिसाब से वो सेफ है। इसमें ज़्यादा रिस्क नहीं है पीछे मोड़ने में। इसमें ज़्यादा इस रिस्क इसलिए नहीं क्योंकि आपकी बॉडी सामने है, आप इस तरफ मुड़ रहे हैं तो आप इसे यहाँ से गला भी पकड़ सकते हैं सामने से। दूसरी चीज़ दोस्तों क्या करना है आपको, अगर आपका हाथ इस तरफ मुड़ा हुआ है बैक साइड को मोड़ता जा रहा है बंदा और आपके हाथों में लगातार पेन हो रहा है, तब आप क्या करेंगे इस कंडीशन में, वो मैं डिफेंस आपको करके बताता हूँ। सबसे पहली चीज़ जो है दोस्तों, आप देख रहे होंगे सब पैर एकदम सीधा है। इधर दोस्तों आप छुड़ाने का तो मैंने इसमें आपको बता दिया, आपको इसमें अटैक करना है तब आप क्या करेंगे। इसने मोड़ा, मोड़ता जा रहा बंदा, मोड़ता जा रहा है, तो सबसे पहली चीज़ दोस्तों आपको हल्का से यहाँ से बैंड हो जाना है। बैंड होने के बाद आप यहाँ पे इसे फेस पे मार सकते हैं इस तरीके से, बैक साइड से ये टक से आपको पैर उठा देना है। कुछ नहीं दोस्तों, सिंपल नॉर्मल खड़े रहना और पैरों को उठा देना है फेस के ऊपर। और दूसरी चीज दोस्तों, आप यहाँ से आकर के इनके हाइड्रोसील को यहाँ से इस तरीके से पकड़ सकते हैं, तब ये नॉर्मल हो जाएंगे एकदम और एकदम बेबस हो जाएंगे। देखिए दोस्तों, इसमें सिंपल सा ट्रिक है। इसमें इन्होंने मेरा हाथ पकड़े ऐठा, मैं घूमता जा रहा हूँ, घूमता जा रहा हूँ और यहाँ से मैंने इस तरीके से पकड़ लिया। अब दोस्तों जाहिर सी बात है, हाथ से ज़्यादा पेन तो आपका हाइड्रोसील देगा, तो अगर आपने उनके मेन पॉइंट को कवर कर लिया है तो दोस्तों वो बंदा एकदम आपके सामने सरेंडर कर देगा और एकदम हाथ खड़े करे खड़ा हो जाएगा। तो दोस्तों एक बार गौर करिएगा इस चीज़ में कैसे मैंने किया। इन्होंने मेरा आगे की तरफ हाथ ऐठा, यहाँ से पकड़ कर खींच देना कस के, हाथ मोड़ा जोर से बस। या तो आप यहाँ से किक मार सकते हैं, सीधे यहाँ से फेस पे किक मार सकते हैं। अगर आप ये नहीं कर सकते, नॉर्मल से ठीक है दोस्तों, यहाँ देखिए, यहाँ पकड़िए इस तरीके से और यहाँ से खींच दीजिए, आप वहाँ पे एकदम सेफ हो जाएंगे। और दोस्तों मुझे एक मैसेज मिला है, आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, इन सब्सक्राइबर भाई ने बोला है कि मुझसे आज चैट कर रहे थे ये, फेसबुक पेज में मेरे, तो इन्होंने एक कमेंट किया कि आप लोगों को ये ज़रूर बताया करिए कि आप मेरे से जो सीख रहे हैं, जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, उसकी प्रैक्टिस ना छोड़ा करें, उससे प्रैक्टिस छोड़ दिए। और उनका कहना बिल्कुल सही है भाइयों, अगर आपने उस चीज़ नहीं किया तो आपको ये वीडियो देखने का, उससे करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। आप उसे कंटिन्यूसली करते रहिए, मार्शल आर्ट्स करते रहिए, तभी वो आपके साथ लाइफ टाइम रह पाएगा, नहीं तो आप उसे भूल जाएंगे और लास्ट में आपके वीडियो देखने का, सीखने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो जाते जाते प्यार से लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि दोस्तों मेरे थ्रू बनाई गई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और दोस्तों अगर आपको कुछ पूछना हो या बताना हो, सुझाव देना हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में आकर आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा, मैं वहां से रिप्लाई आपको देता रहता हूं। और मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने मेंशन कर दिया है, आप वहां से जा करके मुझे फॉलो कर सकते हैं। That's it दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही था, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।